लीला और लालू नाम के पती पत्नी रहते थे उनका एक बेटा भी है और उसका नम सूरज है लीला सूरज की सौतरी मा है सूरज की सगी मा उसके बच्पन में ही गुजर गई थी उसके गुजर जाने के बाद लालू सूरज के लिए लीला से शादी कर लेता है लेकिन लालू ने जो सोच कर शादी की थी लीला बिल्कुल भी वैसे नहीं थी वो सूरज को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी और घर का हर काम वसी से करवाती थी और चोटी-चोटी बात पर मारते भी थी ऐसे ही एक दिन सूरज मा, मैं तुम्हारा हर काम करता हूँ न फिर भी आप मुझे क्यों पसंद नहीं करती हो काना भी वक्त पर नहीं देती हो आप मैं तुझ से क्यों फ्यार करतूंगी बला तु मेरा सगा बेटा नहीं है और याद रख, दुबारा मुझे मा केकर मत बुलाना मैं तुझे इस गर में रहने दे रही हूँ यहीं बड़ी बात है, उपर से तुझे वक्त पर खाना चाहिए उसकी बाते सुनके, सूरज रोते हुए वहां से चला जाता है मा, आप तो वैसे भी नहीं हो जो मा है, वो मेरी शकल देखना पसंद ही नहीं करती पिता जी हमेशा काम-काम केकर गर के बाहरी रहते है क्या मैं किसी को पसंद नहीं हूँ? लालू घर चलाने के लिए, रात दिन खेत में काम करके उस खेत में उगे हुए सबजियों को रेडी पर डाल कर बेचता था ऐसे साधारन से चल रही लालू की लाइफ में एक दिन उसकी बहन और सूरज की बुवा अपने दिलिवरी के लिए उनके घर आती है कीर्थी गर आने से लालू और सूरज काफे खुश होते हैं लेकिन लीला से सूरज की कुशिब बरदाश नहीं होती और उसे कीर्थी का घर आना भी पसंद नहीं आता इसको काना डालना व्यर्द है अब ऊबर से भुराई करने के लिए ये राक्षिसनी आ गई है ऐसे कुछ दिन गुजारने के बाद लालू अच्छानक से तव्यित कराब होने की वज़ा से मर जाता है कीर्थी और सूरज लालू की मौत अच्छानक से होने की वज़ा से दुखी हो रहे थे तब ही लीला आकर कीरती से कहती है तुम मेरी गर में कदम रखते ही मेरे पती की मौध हो गई है अब बता चला मुझे तुम कितनी मनहूस हो उसकी बाते सुनकर कीरती काफी दूक्ही होते है ऐसे कुछ दिन बीतने के बाद आमधानी ना होनी के वज़ा से उनके हालत बहुत बुरे हो जाते है तुम्हारे आने से ही हमारी इतनी बुरी हालत हुई है अब तुम्हारा बच्चा इस गर में आ गया थो पता नहीं और क्या क्या होगा अब मैं यहाँ पर एक मिनट भी नहीं रहूंगी छी छी ये कहकर लीला अपने मा के गड़ चले जाती है उसकी बाते सुनकर कीर्थी हे उपर वाले, मुझे मन हो समझ कर सस्रल वालों ने निकाल दिया था मुझे यहां पर देखा थो, यहां भी भुरा हाल है अब मैं क्या खरूँ ये कहकर दुख्य हो रही किर्थी के पास आकर सूरज बुवा, तुम दुख्य मत हो आपके लिए मैं हूँ पिता जी होते तो आपका कयाल जैसे रखते मैं भी आपका कयाल वैसा ही रखूँगा अब चुप हो जाओ तुम दिल से कितने अच्छे हो बेटा कितनी अच्छी सोच है तुम्हारी अगले दिन से सूरज केट के सारे काम करके उन सबजियों को शाम तक बेच कर उन पैसों से लोटते वक अपने बुवा के लिए दवाई और फल लेकर जाता है ऐसे ही वो हर रोज अपने बुवा को नीचे खदम बे रखने नहीं देता था सूरज ऐसे रोज ही तरह सबजिया बेच कर गर लोट रहा था कि जोरों के बारिश होने लगती है तबी सूरज भाग कर एक पेड़ के नीचे जाता है यहाँ पर कीर्ती उसका इंतजार कर रही थी तबी उसका डेलिविरी का टाइम शुरू हो जाता है हे बगवान कोई है मेरी मदद करने के लिए दद हो रहा है गर पर बुवा इंतजार कर रही होगी देर हुए तो परेशन होगी बीगते हुए ही सही कर जाना होगा यह सोचते हुए सूरज गर पहुंचते ही वहाँ पर कीर्ती जमेन पर गिरकर दर्द से चिल्ला रही थी बुवा बुवा अप टीक हो तोड़ा तोड़ा सबर करो मैं किसी ना किसी को मदद के लिए लेकर आता हूँ यह कहकर सूरज आसपास के घरों में जाकर महिला उनसे मदद मांगता है लेकिन उसकी मदद के लिए खोई नहीं आता सब तेरी बुवा मनहुस है उसकी मदद करने के लिए आएंगे तो हमें भी मनहुस यत लपत लेगी कहकर सूरज को भगा देता है आखरी में एक बुड़ी औरत उसकी मदद करने के लिए सामने आती है दोनों कीति के बस जाते हैं लेकिन दर्द से जोर जोर चिला रही कीति को देखकर भुड़ी औरत समझ जाती है कि बाद खंबीर है देखो बेटा तुम्हारे बुवा को तुरंथ हस्पिताल लेकर जाना होगा वरना उसकी जान भी जा सकती है अब मैं क्या करूं माजी आप मेरी मदद करो ना मैं बुवा को रेडी पर बैटा कर हॉस्पिताल लेकर जाता हूँ ये कहते हुए उस भुड़ी औरत की मदद से किल्थी को रेडी पर डाल कर पारिश में भीगते हुए हॉस्पिताल लेकर जाता है सूरज है उपर वाले मेरे बुवा को कुछ मत होने देना मा तो नहीं है अब बुवा में ही मा को देख लूँगा बुवा और बच्ची की हिफाज़त करना उपर वाले इतने में डॉक्टर सा बाहर आकर तुम्हारा बुवा बिलकुल टीक है और उन्हें बेटी हुई है बाकी गर वाले कहा है बेटा? यहाँ सिर्फ तुम ही नजर आ रहे हो? सूरज डॉक्टर को सारी बात बता देता है उसकी बाते सुनने के बाद डॉक्टर उसे देखकर काफित थारस खाता है अब तक अंध विश्वासी बातों पर विश्वास करने लोग है हमारे समाज में तुम सही वक्ट पर अपनी बुवा को हॉस्पटल ले आकर सही कान किया है तुम बहुत समझदर लड़के हो लेकिन डॉक्टर साब आपको देने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है मैं आपको रोज सब्जिया बेचकर पैसा लाकर दे दूँगा उसकी कोई जरूरत नहीं है बेटा मैं तुम जेसे अच्छे बच्चों से पैसे नहीं लेता तुम अपनी बुवा को लेकर आराम से गर जा सकते हो मैं तुम्हारा शुक्रियादा कैसे करू बेटा तुमने मुझे एक मा की तरह संबाला है ये ऐसान में जिन्दगी भर नहीं बोल सकती तुम मेरी मा की तरह हो बुवा ऐसे बाते मत करो अबसे बुवा नहीं मा कहकर बुलाओ बेटा ये बात सुनकर सुरज काफी खुश होता है और सब एक परिवार की तरह कुशी से रहने लगते हैं